नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। bihar vidhan sabha में नीतीश कुमार ने भले ही बहुमत साबित कर दिया हो, लेकिन बहुमत साबित करना नीतीश कुमार के लिए टेढ़ी खीर थी और अगर बीजेपी नहीं लगती तो उनकी सरकार विधानसभा में गिरनी तय थी। हम आपको बता दें कि PMO से लेकर HMO तक ने पूरी रात एक्सरसाइज करके नीतीश कुमार को बहुमत दिलाई है। ये बहुमत बीजेपी की कड़ी मेहनत का नतीजा है, वरना जो कहा जा रहा था कि tejashwi yadav ने नीतीश कुमार के साथ खेला कर दिया है, तो वो खेला हो ही गया था। आइए हम समझते हैं वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी से कि किस तरह PMO और गृह मंत्रालय ने जो है नीतीश सरकार को विधानसभा में बचाने का काम किया, विधायकों को मैनेज करने का काम किया। सर, कैसे देखते हैं नीतीश सरकार जो बच गई, क्या क्या कुछ?
सरकार नहीं होती तो ये सरकार बचती नहीं।
जी जी
<coughs> जब कोई सरकार के पास तंत्र हो, तंत्र बड़ा सहायक होता है, तंत्र औजार न है।
जी जी जी
तो नीतीश सरकार बच गई इसीलिए कि यहाँ से दिल्ली तक तंत्र था, सरकारी तंत्र था, सरकार थी, डबल इंजन की सरकार थी। और अभी कहाँ कितने दिन हुए, अट्ठाईस जनवरी को ही ना नरेंद्र मोदी के, के साथ नई दोस्ती हुई और नीतीश जी मंत्री बने थे, नौवीं बार मुख्यमंत्री बने थे।
मुख्यमंत्री
कैसे इसको गंवाते सर, भाजपा सत्ता में सहभागी बनी थी, जनादेश भले मिला था इस विधानसभा में बीजेपी और जदयू को, लेकिन बीच में तो गच्चा खा गई थी भाजपा, नीतीश जी ने झटका दे दिया था।
हम्म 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 हम्म
अब आ गए फिर उसी पाले में और कहा कि दो बार तो गए थे, इस बार हमेशा के लिए साथ रहेंगे। ये बात तो हुई, लेकिन अब विश्वास मत यहाँ फेस करना था बारह फरवरी को, और उसके पहले स्पीकर जो राजद के स्पीकर हैं उनको हटाने की चुनौती थी, और तेजस्वी ने कह रखा था कि खेला होगा, खेला हो गया।
जी जी जी
आपने देखा कि राजद के तीन विधायक दिन में ही, जैसे ही राजद के स्पीकर अवध बिहारी चौधरी के खिलाफ सदन में विचार का मोशन स्वीकार हो गया और कुर्सी से हटे नहीं कि राजद के तीन विधायक सत्ता पक्ष में जा बैठे। आप उस मोमेंट की बात मैं कर रहा हूँ, आपने यदि सदन देखा होगा तो जैसे ही राजद के स्पीकर कुर्सी से हटे, सदस्यों के बीच आए, उनके तीन सदस्य जाकर सत्ता पक्ष में बैठ गए और छह विधायक सत्ता पक्ष के जदयू भाजपा के तो आए ही नहीं।
जी जी जी
पसीना छूट रहा था, खेला हो जाता। एक तो मैं मानता हूं कि जीतन राम मांझी इधर जो साथ रहे वो बड़ा काम आया। अब जीतन राम मांझी को साथ करने के लिए एक दिन पहले से ग्यारह तारीख से केंद्रीय गृह राज्य मंत्री nityanand rai कई बार गए जीतन राम मांझी जी के यहाँ, बहुत देर रहे, घंटों देर रहे, दस वही यही कहने जा रहे हैं, घंटों रहे, पूरी रात रहे, रात ही नहीं रहे, सवेरे आए तो साथ लेकर आए।
तो नहीं पूरी रात डेरा डाले।
मतलब पूरी तरह मांझी जी भाजपा से भाजपा से घिरे रहे, नज़दीक रखे ताकि मांझी जी फिर इधर उधर ना हो जाएं।
हम्म,
मांझी जी तो भाई नीतीश जी के साथ थे ना, तो अभी देखिए मांझी जी इधर उधर हो गए तो फिर वो दूसरी व्यवस्था करनी थी।
जी जी जी।
मांझी जी पर ही समझिए एक तो उनका बड़ा योगदान, उसका भी फल आपको देखने को मिलेगा कि भाई तब भी तो पार्टी टूट गई नहीं, पार्टी में जो विधायक नहीं आए जदयू के बीजेपी के, वो एक तरह से कहिए सत्तारूढ़ दल में वो विद्रोह और बागी बनना ही था। कारण जो रहे हों, सबके अपने अपने कारण है। कोई लोकसभा का चुनाव, मैंने आपसे चर्चा में ही बात की थी कि कोई लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए, कोई सरकार में अपने ट्रीटमेंट से, कोई बहुत तवज्जो नहीं देने से, कई कई कारणों से सब दुखी हैं, दुष्ट थे।
जी जी जी।
तो उन्होंने कहा कि यही वक्त आया है जो हम हिसाब किताब कर लें। तो वो राजद से नज़दीकी, अब उसमें तो आपने देखा कि कुछ चीफ मिनिस्टर ने हाउस में कह दिया, राजद के मंत्रियों के बारे में कह दिया कि वो तो कमाई में लग गए थे, वो अब जो हम कर रहे थे वो पूरा श्रेय ले रहे थे कि हम ही कर रहे हैं। कारण गिनाए कि क्यों मैंने राजद से नाता तोड़ा।
हम्म हम्म हम्म।
फिर वो कह दिए कि इसी खेल में लाखों लाख का खेल होने की बात चर्चा होने लगी, उसको और आगे विस्तार दे दिया। सम्राट चौधरी जो उप मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कहा कि इसकी जांच होगी, जो मंत्री सरकार में रह के गड़बड़ किए हैं सबकी फाइल खंगाली जाएगी, जांच होगी। अरे खेला की जांच हो, खेला की जांच तो हो गई शुरू, कोतवाली थाने में केस दर्ज हो गया है।
हम्म
राज जदयू के ही विधायक सुधांशु शेखर ने दर्ज कराया है, जिसमें डॉक्टर संजीव हैं जदयू के, उनका भी नाम का उल्लेख किया कि उनकी भूमिका होती। ये नरेंद्र, ये नीतीश सरकार को गिराने के लिए, इनको अल्पमत में लाने के लिए राजद की ओर से विधायकों को पाँच पाँच करोड़ तत्काल और पाँच करोड़ बाद में देने का ऑफर हो रहा था।
हम्म
या तो नगद लीजिए और नहीं तो फिर मंत्री पद बनिए। ये सब तरह की चर्चा अभी जो केस हुआ है ऐसी चर्चा आई है। इसलिए मैंने कहा कि खेल हो रहा था और इस खेल को बचाने के लिए उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा, nityanand rai की तो मैंने आप चर्चा ही की।
हम्म
अब वो आ गए राजद के विधायक हैं प्रहलाद यादव, कैसे आ गए? सबसे अधिक हैरानी राजद को तब हुई जब उनके बीच से एक विधायक प्रहलाद यादव चले गए उस तरफ।
जी जी
तो कुल मिला जुला कर एक स्थिति रही, बड़ी भूमिका सबको इस केस बचाने में। वही कहा डॉक्टर संजीव के बारे में चर्चा हुई, उनको नवादा और आगे थे, पूरा एस्कॉर्ट करके लाया गया। बीमा भारती कैसे आई, उनके पीछे भी कई कई विधायकों के पीछे जो पुलिस तंत्र की बात मैंने आपकी पूरी तरह से प्रशासनिक तंत्र भी एक्टिव था। मिश्रीलाल यादव गायब थे तो कल वहाँ दरभंगा की पुलिस एक्टिव थी, उनके बेटे के खिलाफ केस था, और वो आया कि थानेदार को ही धमकी दे दी है गोली मारी, मार देने की, केस हो गया। अब वो चहट रही थी वहाँ की पुलिस। आप सरकार के खिलाफ सरकार में रह के यदि कीजिएगा तो इसलिए मैंने कहा तंत्र, कि तंत्र भी साथ आया है।
सर कहा जाता है PMO भी एक्टिव था।
कैसे नहीं रहेगी योगेश जी? जो मैंने आपको कहा कि अभी इतना बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम है जो कि भाजपा विरोधी दलों को एकजुट करने वाले सूत्रधार थे नीतीश जी, अब इस पाले में आ गए हैं तो इस सरकार को बचाना तो केंद्र की भी उतनी ही जिम्मेवारी भी थी, दायित्व था और चुनौती भी थी कि कोई खेल ना हो जाए।
जी जी।
इसलिए स्वाभाविक रूप से PMO भी रहा होगा एक्टिव, होम मिनिस्टर का भी रहा होगा, सब लोग एक्टिव रहे होंगे। ये स्पष्ट तो कहीं कोई इसके बारे साक्ष्य तो नहीं ना है, लेकिन ये हमें सोचना भी चाहिए कि
जे जेडीयू के विधायक ने सर जो केस दर्ज करवाया कि पाँच पाँच करोड़ का ऑफर दिया गया, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, सम्राट चौधरी जो डिप्टी सीएम है वो पूरे मामले की जांच करवाने की बात कर रहे हैं, लेकिन ये कोई नहीं कह रहा कि rjd के जो तीन विधायकों को उन लोगों ने तोड़ा, उन्हें उन लोगों ने कितने पैसे दिए।
देख भाई बीरेंद्र तो कहा, जो राजद के नेता कि हमारे जो तीन विधायक गए उधर उनको, उनको कितने पैसे दिए गए हैं, कहा उन्होंने कि वहाँ भी पैसे का ही खेल हुआ है।
जी जी।
राजद की ओर से ये आरोप देख सुनाई सुनने को मिला कि लोग कह रहे हैं कि अब वो राजद जदयू के विधायक हमारे विधायकों को, अपने विधायकों को तोड़ने के लिए और सरकार के खिलाफ काम करने के लिए पैसे का ऑफर कर रहे थे। ये सवाल उठाया है कि हमारे जो तीन विधायक पाला बदले हैं उनको कितने पैसे दिए गए, ये सवाल उठा रहे थे अभी भाई वीरेंद्र मीडिया से बात करके। इसलिए अभी आरोप प्रत्यारोप का दौर, पैसे का खेल हुआ कि नहीं हुआ ये कौन कह सकता है। देखो पैसे का कोई खेल होता है तो पब्लिक डोमेन में थोड़े होता है, लेकिन ये पूरे देश का संसदीय इतिहास गवाह है। आप देखिए, एक वोट के लिए अटल जी की सरकार गिर गई थी, रामविलास पासवान जी ने नहीं दिया था, और फिर नरसिम्हा राव की अल्पमत सरकार बहुमत में आ गई थी। वो अब शिबू सोरेन से लेके राम लखन सिंह यादव तक किन किन लोगों का आपको याद होगा वो कैसे क्या हुआ था।
जी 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 जी।
तो अब झारखंड में वही हो रहा है। झारखंड में भी आपने देखा विधायकों को खरीद फरोख्त की चर्चा हुई, अभी दिल्ली में हो गई आप में कि वहाँ विधायक को पाला बदल के लिए करोड़ों का ऑफर था और वहाँ तो अब एंटी जो करप्शन ब्यूरो है वो सीएम से पूछते हाँ एक्टिव हो गई है।
एक्टिव था।
तो ये राजनीति में जो राजनीति अब एक कहिए दल भी दुकान हो गया है और विधायक सांसद भी बिकने वाले हो गए हैं। ऐसी चर्चा जब होती है बड़ा दुख होता है। संसदीय लोकतंत्र में कहीं इसकी आत्मा, इसका भाव कमज़ोर होता है, लेकिन अब विधायक बिकते हैं, सांसद बिकते हैं।
नीतीश जी सर, नीतीश जी ने बहुमत साबित कर लिया, लेकिन कितने मजबूत हैं?
नहीं, कहाँ मजबूत हैं जिसको आप मजबूत कहेंगे, इतना जिसको कहिए कम मार्जिन की सरकार, आपने देखा छः के बहुमत से सरकार चल रही थी, राजद के आने के पहले यही बहुमत था, लेकिन अभी सरकार हिल, नींव हिल गई है। आप जान लीजिए, सरकार भले टिकी है अभी, नींव हिल गई है। इसको आप इसके इस मौजूदा स्थिति में ये सरकार बहुत मजबूत है, मजबूती से चलेगी और नवंबर 2025 तक चलेगी ये सरकार। ये दावा करना मुझे लगता है कि समय से पहले का ये शायद ऐसा दावा नहीं किया जा सकता है। इसलिए अभी तो चुनौती है लोकसभा चुनाव की। बिहार में 40 सीट लोकसभा की है, वो जीतने की। नीतीश जी और नरेंद्र मोदी की जोड़ी ने पिछले साल 40 में उनचालीस सीटें जीती थी, उसी जीत को दोहराने के लिए नई दोस्ती हुई है।
जी जी, इस पूरे राजनीतिक घटनाक्रम में क्या आपको लगता है कि जो rjd है, tejashwi yadav है, वो बड़े प्लेयर के तौर पे उभरे हैं?
स्वाभाविक रूप से इस पूरे घटनाक्रम में यदि तेजस्वी ने कहा कि खेला होगा तो तेजस्वी ने खेला भी किया, और मैं मानता हूं कि नीतीश कुमार पर भारी पड़े हैं, भले ही सरकार बचा ली हो। नहीं, आज मैं आपसे ही सवाल पूछता हूं इस सवाल का कि तेजस्वी के पास खोने के लिए क्या है? सत्ता से हटकर विपक्ष में तो बैठे हैं, विपक्ष के नेता हैं। उन्होंने एक खेल किया स्पीकर के को मोहरा बना करके कि यदि स्पीकर को हम बचा की कुर्सी बचाने रखने में यदि हम सफल हो गए इस पाला बदल से, तो अब नीतीश कुमार को इस्तीफा देना पड़ता। इसलिए और फिर जो भाषण दिया कल तेजस्वी ने, वो बहुत ही सशक्त भाषण था, कोई कोर कसर नहीं।
जी जी।
देखिए, भाषा संयत मर्यादा की थी और बिंदु बार जिस ढंग से तंग तंज और व्यंग में नीतीश कुमार पर सीधा हमला किया और अपने मुद्दे भी गिनाए, उनका एजेंडा भी गिनाया कि आने वाले दिन में क्या एजेंडा होगा। आप जानते हैं आज यूथ और यूथ के लिए नौकरी बड़ा एजेंडा है, कहीं भी आप बात कीजिएगा तो उसको बखूबी फिर उस एजेंडे को दोहराया।
तो नीतीश कुमार की नींव आधारशिला को tejashwi yadav ने हिला दी है और ये सरकार कितने दिनों तक चलेगी ये कोई नहीं जानता। भले ही PMO और HMO की मदद से नीतीश कुमार ने bihar vidhan sabha में बहुमत साबित कर ली हो, लेकिन इन तमाम राजनीतिक घटनाक्रम का असली खिलाड़ी tejashwi yadav है, जिसने तमाम दिग्गजों को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया और खुद को खेला का नायक साबित करने का काम किया। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना बहुमूल्य विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।